ओ नाविक, क्या तुम्हारी नाव चलने के लिए तैयार है? हाँ, क्यों नहीं? मुझे बताओ बाई, आज की क्या थाजा घबर है? माँप कीजे स्रीमहन, मैं पढ़ लिख नहीं सकता, मेरे जिन्दगी में अकबार का कोई स्टान नहीं कितनी दुरभागे पूरण बात है, तुम लिख पढ़ नहीं सकते एक चौथाई जिन्दगी अज्ञानता में बीद गई, कम से कम समय तो देख सकते हो नहीं जी, मैं बस इतना जानता हूँ जब सूरज निकलता है तो सुभह होती है, और जब डूब जाता है तो शाम होती है अज्ञानता की ये तो परागाश्टा है, और दूरधर्शन का क्या, वो तो देखते हो दूर दर्शन? दूर दर्शन तो एक फिजूल खर्च है, न तो मेरा इतना सामर्थ है और ना ही देखने के लिए मेरे पास समय है तुम्हारे जीवन का तीन चौथा ही हिस्सा बेकार गया, तुम्हें मालूम है कि इसी प्रकार के अज्यानता की वज़े से हमारे देश के ऐसी बुरी हालत है तुम लोगों को अपने आपको शिक्षत करना चाहिए, तुम लोगों को और ज्यादा ज्याग रूख होना चाहिए श्रीमान क्या आप तहर ना जानते हैं? नहीं मैं नहीं जानता, तो फिर आपकी पूरी जिन्दगी वर्द गई, मैं चला प्रूब लोगों को जानता है